और दूसरी बात है कि मैं हवा में कभी उड़ता ही नहीं हूँ।
अच्छा।
मैं ज़मीन पे, पैर ज़मीन पे खड़े हैं मेरे और हाथों से लड़ रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
ऐसा नहीं क्योंकि मैं कर, कर नहीं सकता, क्योंकि मैं बिल्कुल कर नहीं सकता।
अच्छा।
जो टाइगर की कैपेबिलिटी है वो मैं बिल्कुल अगर कूदूंगा तो सिर के बल गिरूंगा, इसलिए मैं अपने पैर ज़मीन पर धंसा के हाथों से लड़ता रहता हूँ।
अरे बाप।
तो I think, uh, मेरा, मेरी तो सारी एंट्रियाँ हो गई।
हम्म। अच्छा। Radio city 91.1 पर very excited to see this new जबरदस्त एक्शन मूवी जो आने वाली। Thank you so much for joining, welcome to the studio.
ji,
Thank you,
कैसे
thank you so much, thank
thank
हैं आप?
you, thank मैं ठीक हूँ सर, आप कैसे हैं?
you for having us.
एकदम first class. And let's start with you because action movie है जबरदस्त, बहुत मेहनत लगती है इसमें।
ji जी जी
ऐसा लोग बोलते हैं कि कॉमेडी वॉमेडी भी मुश्किल है, लेकिन उतना ही मुश्किल एक्शन करना भी होता है।
जी
Before we talk about the action part, सबसे पहले तो ये बताइए ट्रेलर देख के क्या-क्या रिस्पॉन्सेज आ रहे हैं, लोग क्या बोल रहे हैं?
जी। I think, uh, सबसे ज़्यादा अच्छी चीज़ ये है कि ट्रेलर में लोग एक्शन की तारीफ़ कर रहे हैं, uh, एक इंटरेस्टिंग कहानी की तारीफ़ कर रहे हैं, और कुछ, uh, मैंने रिव्यूज़ देखे जिसमें कहानी को प्रिडिक्ट किया जा रहा है और उसमें जी जी, और मुझे सबसे खुशी है कि सबका सब गलत थे।
हाँ जी। ओ, अभी से ही स्टार्ट हो गया ये, वाओ। <laughs>
तो मेरे लिए सबसे ज़्यादा खुशी है किसी ने कहा अरे ये है, ये पुलिस वाला है, ये ऐसा होगा वैसा होगा।
हाँ, एक दो वर्जन बताओ जो लोग प्रेडिक्ट कर रहे हैं।
एक कह रहे थे कि ये वो, मैं पुलिस वाला हूँ, ठीक है, जो मैं पहचान ढूंढ रहा हूँ, मैं अपने फादर की पहचान का कुछ दाग का बदला लूँगा जो नहीं है, और उनका मैं पुलिस वाला हूँ जी, वो नहीं है।
अच्छा। ओ, मेरे दिमाग में भी ये आया था।
और जो, अ, जो पुलिस लोगों ने कहा क्या पुलिस वाले होंगे, वो भी नहीं है।
हाँ।
फिर किसी ने कहा ये स्पाई फिल्म है, ये वो भी नहीं है। तो मेरे लिए जब सबकी प्रेडिक्शन गलत जा रही थी तो मुझे ऐसा एक्साइटमेंट सी हुई कि thank God जब थिएटर में आप जाएंगे तो आपको जो ट्रेलर में मिला है वो तो पहले सेवन मिनट्स में ही पता चल जाएगा।
हम्म।
तो आपके पास एग्जैक्टली दो घंटा सात पाँच मिनट की एक फिल्म है जिसके बारे में आपको कुछ नहीं पता है।
ओ अच्छा,
Full
ji
वाह
surprise package.
ji जी।
वाह।
तो हमारे जब you know हम लोग जब ट्रेलर काट रहे थे तो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये था, I said मुझे इस फिल्म में, अ, सस्पेंस भी है, आप किसी की खोज पे हो, वो सस्पेंस है।
हम्म। हम्म।
तो मैं कहीं ना कहीं कुछ ऐसा लीक नहीं करना चाहता था जो आप स्टोरी मूवी देखते देखते आप प्रिडिक्ट कर पाए, अच्छा अच्छा वो ट्रेलर में देखा था यहाँ पर ये होएगा, अभी ये, ये होएगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो हमने आइडिया था कि पहले दस मिनट के अंदर से ही हमको एक ऐसा कहानी बतानी है ट्रेलर में जो सिर्फ दस मिनट में ख़त्म हो जाएगी।
वाह।
तो स्ट्रैटेजी ये थी कि आप दस मिनट में ये सब तो देख लिया, समझ गए ये क्या बोल रहे थे ट्रेलर में, ये तो समझ में आ गया, अब इससे आगे क्या होगा वो फिल्म कंप्लीटली अनटच्ड है।
हम्म। हम्म। वाह, वाह, वाह।
तो मजा आ रहा है।
इनको तो प्रेडिक्शन आ रहे हैं क्या क्या स्क्रिप्ट है, आपको क्या आ रहा है ट्रेलर रिएक्शन?
तो जब लोगों ने ट्रेलर देखा, my friends and my family, college friends, school friends, so everybody is surprised. And लाइक मैं खुद like I have been a part of the film and you know like I have seen everything, but at the same time जब मैंने ट्रेलर को देखा you know on the on on big screen, ऐसे ऐसे बच्चों जैसी खुशी हुई and it was so emotional because I mean I just felt like you know इतना मतलब मैं अपना सपना जी रही हूँ।
नहीं, कभी-कभी ये भी होता है ना कि लोग विश्वास नहीं करते कि जब तक प्रोडक्ट आया कि नहीं। लोगों को ये लगा यार तूने बोला है पिक्चर कर रही है, कब आएगी?
हाँ। नहीं, बट मैंने बताया ही नहीं था जो भी नहीं, मतलब वो फैम, हाँ, एंड ऑल्सो लाइक Instagram पे एक पोस्ट किया था you know कि ऐसे ये वो मतलब you know but then but किसी को बताया नहीं था कि मैं कुछ एक्शन कर रही हूँ, डिटेल में कुछ नहीं बताया था मैंने किसी को।
किसी को नहीं बताया, फैमिली knew it.
लोगों को पता था कि हाँ ठीक है कर रही है कुछ, you know, but then when they saw कि एक्शन है, डांस है, बाल उड़ रहे हैं, you know like all of that, so then and it looks like it looks grand, so scale of the movie देख के everybody is like wow, you know like I mean all the hard work is paying off and you know everybody is proud and happy and congratulations is like flowing in, so yeah, touch wood, it's a good feeling.
हम्म hmm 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 या Lovely lovely. आपके दोनों के Instagram अकाउंट पे बात तो करना है मेरे को, लेकिन because you talking about this, आपका जो ट्रेलर का एंट्री है ना, will start with you.
जी।
कोई ड्रीम सीक्वेंस आपने सोच के रखा था कि जब मैं बॉलीवुड में एंट्री होगा मेरा एक एंट्री सीक्वेंस मेरा होना चाहिए कि इस स्टाइल से मेरा एंट्री शॉट होना चाहिए? कभी सोचा था आपने ड्रीमी सीक्वेंस? अब तक हुआ नहीं, ठीक है, लेकिन ड्रीमी सीक्वेंस क्या है आपका?
मेरा ड्रीम सीक्वेंस ऐसा कुछ नहीं है, but then I love that feeling of you know कि ऐसे आप कैमरे के सामने हो, स्लो मोशन है, बाल उड़ रहे हैं, बैकग्राउंड म्यूजिक चल रहा है, but this in this film I got to do it twice.
हाँ, Wow, अच्छा,
एक बार ताड़े में फुल हीरोइन वाली फीलिंग आई एंड दूसरा एक्शन करते वक्त I was like मतलब this is तो like next level fun and excitement, मतलब इससे बेटर डेब्यू किसी का क्या हो सकता है, मतलब मतलब डेस्टिनी तो full on, like thank you God, thank you, thank you for this great opportunity.
हम्म, Wow.
So dream sequence ऐसा कुछ मैंने सोचा नहीं था, but like I lived it.
कौन सी, कौन सी एक्ट्रेस का एंट्री शॉट आपको अभी पसंद है? That is one of the reason आपने सोचा यार ऐसा कुछ होना चाहिए कोई।
I think Madhuri Dixit, Aishwarya Rai, जब उनको देखते हो तो खूबसूरत आंखें, you know लाइक इतना इनोसेंस फेस पे, बाल उड़ रहे हैं, वो मासूमियत देख रहे हो आप फेस पे एंड स्क्रीन पे बस वही है, you know I I mean वो मतलब that was like a dream, but and when it happened with me I was like my God, like is this really happening, like I literally pinched myself.
हाँ, हाँ, हम्म, wow. <laughs> कितनी बार खुद को देखा फिर मॉनिटर पे वो जब शूट हो गया था उसके बाद?
पहले तो मैं I am not a fan of looking at myself in the mirror, like I know it's very contradictory because I am an actor and मेरे को मुझे मॉनिटर भी देखना नहीं पसंद है, बट जब मैंने देखा वो शॉट आई वाज लाइक है ये मैं हूँ, let me just watch it again.
अच्छा, hmm. <laughs> so nice.
<laughs> So yeah
So Ayush भाई आपका कोई है ड्रीम एंट्री सीक्वेंस?
जी। मेरे तो हो गया Ruslaan में।
अच्छा, ये जो सोच के रखा था वो ऐसा हुआ था?
मैं तो जी जी मैं तो एंट्री मारती जा रहा हूँ इस पिक्चर में, गानों में एंट्री मार
entry entry
<laughs>
रहा हूँ, फिल्म एक्शन में एंट्री मार रहा हूँ।
हाँ,
मैं तो क्या है, मैं चल रहा हूँ, सौ डांसर मेरी तरफ चल रहे हैं।
हाँ,
ताड़े में आप देखेंगे, ताड़े में मैं एंटर कर रहा हूँ गिटार लग के, लोग मेरी तरफ रेडी हो रहे हैं मेरे डांस के लिए। वो है।
हाँ,
अभी दिल फिसल गया आएगा, दिल फिसल गया में भी एंट्री, सोलो एंट्री है, जैकेट आग के बीच में जैकेट घूमती है, वो भी
Fiery entry.
वाह वाह
एंट्री है। एक्शन फिल्म में एक्शन की एंट्री है।
हाँ।
तो मैं तो इस पिक्चर में एंट्री मारी जा रहा हूँ, मारी जा रहा हूँ।
<laughs> कभी ये वाला सोचा समंदर के नीचे से आएंगे और एब्स आएगा ऐसा पूरा वैसा?
जब नहीं नहीं वो आई थिंक वो टाइगर ने कर लिया।
अच्छा, <laughs> आप भी कर सकते हैं।
नहीं, मैंने जो टाइगर का, वो टाइगर का पेटेंट, टाइगर का पेटेंट
<laughs> तो आ- आपका पेटेंट क्या है?
मैंने
अगर Aayush Sharma का पेटेंट बने तो क्या होगा कि ये एंट्री स्टाइल होगा इसका?
कि आई नहीं, अ, मेरा एंट्री तो होती ही होती है, बट आई थिंक मेरा, मेरा खुद का स्टाइल जो मैंने ऑब्जर्व किया कि एक तो इस घर में, इस फिल्म के अंदर आपको एक चीज़ टैग मिलेगा।
हाँ।
मेरा, मेरा एक, अ, पूरी पिक्चर मैं सोचा नहीं था ऐसे, पर जब पूरी पिक्चर साथ में देखी मैं गन शिफ्टर हूँ।
हाँ।
हाँ।
अच्छा, ओ,
<laughs>
वो छचक घुमा घुमा देता हूँ, कभी गन घुमा रहा हूँ, कभी राइफल घुमा रहा हूँ, कभी कुछ घुमा रहा हूँ, किसी के हाथ से कुछ लेके उसी को मार देता हूँ।
अच्छा, अच्छा, हाँ। हाँ।
मैंने कहा यार एक टाइटल है कुछ गन शिफ्टर टाइप का कोई आदमी जो हर किसी का वेपन उसी के ऊपर घुमा देता है, पहला।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
दूसरा, मैं बहुत आलसी हूँ जी, तो मैंने, मैंने देखा पूरे एक्शन सीक्वेंस में कुछ, अ, यू नो, अ, पचास स्क्वायर मी-, स्क्वायर फीट जो होता है उसी एरिया में मैं खड़ा रहता हूँ।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
लोग मेरे पास आते हैं, मार खाते हैं, चले जाते हैं, मैं नहीं जा रहा किसी के पीछे,
अच्छा।
आलसी से ज्यादा आई थिंक नॉन वायलेंट, पास
ठीक है कि
हाँ।
आओगे तो मार पड़ेगी।
मैं मतलब मैं किसी की तरफ, आप जब एक्शन देखेंगे Ruslaan का तो जिस कामनेस से मैं मारने जाता हूँ, आप, अ, मैं खुद ये अभी जब स्क्रीनिंग हुई थी तो मैं नोटिस कर रहा था, मैंने कहा देखा जाए तो मैं ज़्यादा भागता वागता नहीं हूँ, मतलब इधर ही हूँ।
हाँ। हाँ। नहीं, यू आर वीरेंद्र सहवाग। वीरेंद्र सहवाग का भी बोलते फुटवर्क नहीं है, फिर भी बड़े-बड़े चौके छक्के मार सकता है।
जी जी जी।
हम्म।
और दूसरी बात है कि मैं हवा में कभी उड़ता ही नहीं हूँ, मैं ज़मीन पे, पैर ज़मीन पे खड़े हैं मेरे और हाथों से लड़ रहा हूँ।
अच्छा। हाँ। हाँ।
ऐसा नहीं क्योंकि मैं कर, कर नहीं सकता, क्योंकि मैं बिल्कुल कर नहीं सकता।
अच्छा।
जो टाइगर की कैपेबिलिटी है वो मैं बिल्कुल अगर कूदूंगा तो सिर के बल गिरूंगा, इसलिए मैं अपने पैर ज़मीन पर धंसा के हाथों से लड़ता रहता हूँ।
अरे बाप।
तो आई थिंक, uh, मेरा, मेरी तो सारी एंट्रियाँ हो गई।
हम्म। अच्छा, अच्छा, बट
हाँ, हाई स्पीड शॉट हो गए, फैंटम कैमरा पे शॉट हो गए, एक्शन लग गया, बॉडी शॉट हो गया,
हम्म।
हम्म।
अ, मतलब मैंने जैकी चैन जैसी फाइटिंग कर ली, मैंने साउथ इंडियन स्टाइल फाइटिंग कर ली, इस फिल्म में मैंने हॉलीवुड स्टाइल फाइटिंग कर ली, बॉलीवुड भी की है, तो कोरियन पे फाइट भी है, सेवन डिफरेंट स्टाइल की एक्शन है इस फिल्म के अंदर।
हम्म। वाह। कोरियन खाना सुना है, ये फाइटिंग फर्स्ट टाइम सुन रहा हूँ।
वो चक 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 चंग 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 चक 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 चक, जो कोरियन देखते हैं ना, कोरियन पिक्चर में जो तेज चलते हैं वो लोग, फट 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 बुम बुम।
बाप रे, ये कोरियन स्टाइल है। हाँ, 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 हम्म, हम्म। बाप रे। तो यार आपके लिए डांस मूव्स, अ, या, याद रखना इजी है कि ये एक्शन मूव्स याद रखना इजी है?
आई थिंक मैं आज तक अपने आप को बहुत वाहियात डांसर मानता हूँ।
यार मतलब ये तो मॉडेस्ट हो रहे हैं भाई आप,
नहीं नहीं सच्ची में,
झूठ है ये,
वही
नहीं सच्ची
मॉडेस्टी भी नहीं है,
बोल रहा हूँ, मॉडेस्ट हो
में, नहीं
झूठ है।
रहे हैं ये।
नहीं सच्ची में, बिकॉज मेरे, मैं कभी कोई भी चीज़ अगर आप रियल कोरियोग्राफी में जो मुझे सिखाई जाती है,
हाँ।
आई थिंक मैं बचता सिर्फ अपने चेहरे की वजह से हूँ, वरना उसका फोर्टी परसेंट ही एग्जीक्यूट करता हूँ मैं टेक्निकली।
हम्म। अच्छा।
Action, action I think मेरे लिए एक्शन और डांस सेम है।
अच्छा।
डांस भी कोरियोग्राफी है, एक्शन भी कोरियोग्राफी है।
हाँ, एग्जैक्टली।
हमारी बॉडी कुछ भी करे, अगर चेहरे में वो वायलेंस या वो चार्म, जैसे डांस में चार्म, इसमें वायलेंस है तो चलता।
हम्म। अच्छा, इन्होंने आपको कितना संभाला? फर्स्ट मूवी है, थोड़ा सीनियर होने का इन्होंने बोला कि सुनो मैं सीनियर हूँ, मैं तुमको बताता हूँ, लाइट ऐसे होता है, कैमरा ये है, ये तरीका है, कितना रैगिंग भी किया मेरे को ही जानना है।
I रैगिंग तो नहीं हुई मेरी, I think
हाँ।
झूठ।
नहीं, नहीं, प्रैंक्स, प्रैंक्स पुल किए हैं मेरे पे काफ़ी, but that he has done on everybody on set.
<laughs> किया है क्या? हाँ। अच्छा।
But I think पूरे like the everybody, Karan, my director, my action directors, Vikram and um, Dinesh sir, and our writer Yunus sir, our DOP Reddy sir, Ayush, everybody was so helpful.
या
You have no idea, because ये मतलब this is a film in which which is a very stylized, हर चीज़ में काफ़ी स्टाइल है, एक्शन हो गया, डांस हो गया, एंड ऑल्सो जब आप नए होते हो बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं पता होती, because film like acting on camera is a lot about technicalities, hitting the light, कभी कभी आपको चीट करना पड़ता है, छोटी छोटी चीज़ें से बहुत फ़र्क पड़ती है आपके परफॉर्मेंस में।
या हम्म
And I think everybody was so helpful and so patient. कभी कभी तो ऐसा होता था कि मैं रीटेक्स लेती थी, and I don't know how he managed to be, like Ayush managed to be patient with me throughout.
हम्म Hmm
Um, for that I'm, I'm really grateful. So I'm like, I think I keep saying it so that he understands how genuinely.
बस एक चॉकलेट गिफ्ट कर दो, हो जाएगा यार, खत्म होगी बात।
<laughs> मेरे को आपको बहुत एक पर्सनल सवाल पूछना
I,
जी।
है। अ, लव यात्री में वरीना, अंतिम में महिमा, अ, यहाँ पर सुश्री, मतलब आप इनडायरेक्टली लोगों को लॉन्च ही कर रहे हैं, सारा का फर्स्ट मूवी दे रहे हैं, तो ये प्लान
जी। जी। सर क्या आप ऐसा भी हो सकता सर ऐसा भी हो सकता है कि ये मुझे लॉन्च करती जा रही हैं। हाँ, मैं मुझे लॉन्च ये लोग करते जा रहे हैं।
हाँ।
नहीं, ऐसा नहीं है। I think you know her film में मैं पर्सनली बिलीव करता हूँ कि जब एक नया कलाकार आपके सामने होता है,
हाँ।
सेल्फिशली uh, मैं इनके थ्रू री इन्वेंट होता हूँ, क्योंकि हर एक uh, जैसे आप कभी किसी एक्टर जिसका काम पहले आउट देयर है, आप कहीं ना कहीं उनकी पिक्चरें देख के समझ जाते हो कि ये कैसा इसको परफॉर्म करने वाले हैं।
अच्छा। हम्म हम्म
जब एक नया एक्टर आपके सामने आता है तो वो नया नया एनर्जी के साथ आता है, नया पैशन के साथ आता है, उनके काम के बारे में आपको नहीं पता है, और क्योंकि आपको उनका नहीं काम के बारे में नहीं पता है तो कहीं ना कहीं वो आपको रिडिस्कवर कर देते हैं।
हम्म हम्म
जैसे कभी कभी ये कुछ ऐसे मेरे मेरे टेक के बारे में कुछ कहेंगे जो मैंने कभी नोटिस ही नहीं किया, तो अच्छा क्या बात कर रही हो, तुमको ऐसा लगा, चलो ठीक है इसको पकड़ लेते हैं।
अच्छा। हम्म हम्म
तो स्क्रिप्ट की भी रिक्वायरमेंट होती है, you know कभी you know Loveyatri was first time debut film, तो दोनों डेब्यूटेंट से।
हम्म हम्म
uh, अंतिम में महिमा की कास्टिंग करेक्ट, अंतिम में Mahima has already done TV before, तो वहाँ पर हमको पता था कि बहुत स्ट्रॉन्ग एक्टर चाहिए।
या
इस फिल्म में भी वांटेड समबडी जिनको एक्शन ए टू जी आता है, और उसमें हमका जब you know हमको पता था कि ये वो फिल्म है जिसमें टाइम एनर्जी बहुत चाहिए, and all the actors you know we tested.
अच्छा। हम्म
Sushri का सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग क्वालिटी थी उनका एक्शन, उनका एटीट्यूड, उनका नेवर सेड एटीट्यूड, जिस तरीके से उन्होंने इस फिल्म को एक्शन किया, जिस तरीके से, और पहली बात है खुद पहले से ही ट्रेंड थी, तो हमें इनको साथ कुछ ऐसा नहीं था कि हमको जाके क्लासेस में भेजना था या उनको कुछ you know सिखाना था।
हम्म हम्म
तो Fit hundred percent, Miss India hundred percent, actor अच्छी हैं, डांस कर लेती हैं, you know मारधाड़ करती हैं, एक एलिमेंट है क्योंकि इस फिल्म का जो कैरेक्टर था उस कैरेक्टर में आ, हमारे लिए you know the girl कोई डैमसल इन डिस्ट्रेस नहीं है, वो कोई बचाने नहीं आने वाला है, उसको कोई ही विलन पकड़ने नहीं वाला है, कुछ नहीं होगा उसके साथ, तो वो उल्टा वो आपकी मदद करती है।
हम्म। हम्म।
तो वो कैरेक्टर नया था। दूसरी बात, हमारे जो गाने थे, हमारे जिस तरीके से गाने हम लोगों ने कंपोज किए थे, ताड़े, पहला इश्क, जैसे आप देखेंगे हमारे जितने भी गाने आएंगे वो सारे के सारे गाने अलग अलग जोन के गाने हैं। जैसे ताड़े सिक्स एट है, पहला इश्क में एक, एक you know retro romantic vibe है, You know you I just wanted somebody like Sushri की ब्यूटीफुल चीज़ ये है कि ये कथक में ट्रेंड है, हिप हॉप करती हैं और ये मूव कर जाती हैं गाने के साथ।
हम्म। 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 वाह,
जहाँ पे जहाँ पे स्लो मोशन चाहिए वहाँ स्लो मोशन, जहाँ पे आपको वो पेपी एनर्जी चाहिए वहाँ पेपी एनर्जी। तो that's why I think she was perfect for this role.
शादी का बूफे है इन शॉर्ट, सब कुछ है, शादी का बूफे।
हाँ मैं तो बोल रहा हूँ अभी आपके पास अगर आप सुश्री लॉन्च हो रही हैं, बट सुश्री अभी सिंगल हैं, अगर आपको सुश्री के साथ you know आप उनसे प्रपोज करना चाहते हैं तो 91.1 एफएम radio city पे कॉल कर सकते हैं।
<laughs> थाली है। हम्म। हाँ,
और, और एक अच्छा, हाँ मैं तो शादीशुदा हूँ बट सुश्री के साथ एक कर सकते हैं, you know
लिसनर्स कर सकते हैं, मैं तो शादीशुदा हूँ सो।
Thank you so much guys, but I'm very committed to my work. But आप प्लीज 26 अप्रैल
ये सब बोलते हैं,
ये
को आप आके
ये सब
सब बोलते हैं।
Ruslaan देख सकते हैं।
बोलते हैं।
और गारंटी ये है कि आपको इनको कभी बचाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी।
हाँ।
सोचो क्या लकी इंसान हो कि कोई आपका कभी झगड़ा हो गया तो आपकी गर्लफ्रेंड को मैं गर्लफ्रेंड बुलाऊं क्या अपनी, <laughs> क्या कूलनेस मिलेगी
<laughs> लेकिन आप जब नई स्क्रिप्ट पढ़ते तो स्क्रिप्ट पढ़ते हैं कि पता चलता है कि नई हीरोइन है, कि, किस चीज में ज्यादा इंटरेस्ट होता है?
यार। मैं ना मैंने खुद यार अपनी लाइफ में तीन सौ ऑडिशन दिए, ठीक है, और मुझे पता है कि यार यहाँ पर ब्रेक मिलना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है।
हाँ। हम्म।
तो मैं मैं कोशिश करता हूँ कि जितना मेरी कैपेसिटी में है यू नो टू गिव, जितना मैं कर सकता हूँ।
हम्म।
मुझे खुद अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं और अगर मेरे साथ किसी और को भी अपॉर्चुनिटी मिलती है nothing, there is no bad harm.
Yeah.
I think आज इंडस्ट्री में you know जो एक टाइम था कि सिर्फ दस एक्टर चलते थे, दस हीरोइन चलती थी, बस वही है। अभी इंडस्ट्री बड़ी होती जा रही है, you know there is a lot of talent, there is a lot of things नया है, कुछ फ्रेश आता है केमिस्ट्री में, कुछ नया करने को मिलता है।
हम्म।
ये नहीं है कि इसे मेरा डिसीजन था, डायरेक्टर साहब का भी डिसीजन था, but I do believe in giving new people work. I believe they they are so talented.
hmm.
आजकल जितने लोग इतने ट्रेंड होते हैं, मतलब you know they are so trained. Comparison जब मैं स्ट्रगल कर रहा था तो मैं सिर्फ एक्टिंग क्लासेस की थी, डांस क्लासेस कभी नहीं की थी। इनको देखो आज ये स्ट्रगल करने, जब इनका स्ट्रगल फेस था तो ये मिस इंडिया जीत जीत के आई थी, इन्होंने डांस क्लास कर रखी है, एक्शन है, हॉर्स राइडिंग की भी है।
हम्म।
तो इतने लोग इतने टैलेंटेड हैं, and if you can you know you never know, you know script की भी डिमांड होती है और स्क्रिप्ट के साथ साथ यू ऑल्सो नीड टू, अगर आप कर सकते हैं, रिक्वायरमेंट है, देन वाई नॉट.
hmm. हम्म, लेकिन क्या लोग आपकी रिस्पेक्ट करते हैं इन टर्म्स ऑफ, uh, जो आप स्ट्रगल, uh, का जो स्टोरी है? बिकॉज कभी-कभी लोग शायद हल्के में ले लेते हैं कि आयुष ऐसे ही कुछ बोल रहा है।
नहीं, आई थिंक अब वो मैं एक्चुअली किसी से रिस्पेक्ट सीख ही नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अब वो मेरी स्टोरी है।
हम्म।
अब यू नो कभी कभी क्या होता है कि आप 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 डंकी की चोट पे छत पे खड़े होकर चलाएं, और अगर कोई इंसान आपको उस बात पे नहीं यार मैं जानता हूँ झूठ बोल रहा है, तो आप अपना अपनी एनर्जी वेस्ट कर रहे हैं ना।
हम्म।
वैसे तो मुझे कुछ फ़र्क से कोई है नहीं, मतलब ये मेरी जर्नी है जो मैंने किया है, और you know अगर किसी का पर्सपेक्टिव उसके खिलाफ है तो मैं ये मानता हूँ everybody is entitled to their own perspective. आप रखो अपना पर्सपेक्टिव, मैं अपना पर्सपेक्टिव अपने पास रखता हूँ।
हम्म। हम्म।
मेरी कहानी है, मैं अपनी कहानी बता रहा हूँ, अगर आपको मानना है मानो, नहीं मानना है नो प्रॉब्लम।
हम्म।
<laughs>
आपकी कहानी बताइए, कितने ऑडिशन किए आपने before you got this first movie?
मैंने ऑडिशन किए हैं, but you know personally when you guys guys were talking, I do not like the word struggle because I feel like everything has its own time and space.
Journey है। True.
Journey है, and I think it's it's a lot about success story because like they say, Rome was not built in a day.
Hmm.
If you want to do something really big and really great in life, um, वो एक दिन में नहीं होता है। एंड जब आपके पास वो अपॉर्चुनिटी आती है, आपको उस अपॉर्चुनिटी के लिए तैयार होना पड़ता है, एंड वो तैयारी के लिए वक्त लगता है।
हम्म। Yeah.
And, uh, and like for me personally as Sushri, I believe that you need to have big dreams, and अगर आपके पास बड़े सपने हैं तो आपको उत, उ, उस हिसाब से मेहनत करना पड़ेगा।
Hmm.
So um, I think my journey has been beautiful.
Hmm.
Um, like मैंने switch किया, like I was uh, studying applied psychology and I was interning in a neuropsychiatry and a drugs rehab center, and then, and then I decided that um, I want to do something different and challenging.
Wow.
Um, तब मिस इंडिया एंड then उसके बाद मैंने थिएटर किया। थिएटर के बाद एंड थिएटर भी मैंने इसलिए किया बिकॉज आई वाज लाइक मैंने रिसर्च किया, मैं काफ़ी गीकी हूँ, नर्डी हूँ वैसे, मैं हर चीज़ में रिसर्च करती हूँ। तब मैंने uh, एक चीज़ समझा दैट दो तरह के एक्टर्स होते हैं जो सक्सेसफुल एक्टर्स होते हैं, ईदर उन्होंने they have been ADs on set या फिर they have done theatre.
Hmm.
Now I didn't know at that point कि मैं कैसे एक सेट पे पहुंच के एडी बनूँ। So I was like theatre is easy, theatre कर लेती हूँ।
Hmm.
सो थिएटर किया and then I train myself in martial arts and then जब मुझे लगा कि मैं अभी तैयार हूँ to you know audition, so then I open myself to audition because I did not want to make a fool of myself.
Hmm. Hmm. Demotivate नहीं होना फुकट में।
Demotivate से ज़्यादा मुझे लगता है कि मुझे किसी का वक्त बर्बाद नहीं करना है। अगर मैं किसी चीज़ के लिए जा रही हूँ तो they should also feel like हाँ चलो इन्वेस्ट किया, हाँ रेडी है, इसमें नहीं तो कहीं और इसको हम कंसिडर कर सकते हैं।
सो नाइस। ये हंड्रेड परसेंट रेडी है।
I want to be that ready.
So nice. Hmm.
So yeah and then I feel like मतलब and to be very honest, destiny में मेरा विश्वास नहीं होता था, मैं हमेशा से विश्वास रखती थी हार्डवर्क में, बट Ruslaan के बाद आई थिंक डेस्टिनी में मेरा विश्वास बहुत बढ़ चुका है बिकॉज um, इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी, एक एक अपॉर्चुनिटी जिसमें आपको सारे स्किल शोकेस करने का मौका मिले, लोग जो आपको मदद करें, you know to to become that better version of yourself, who are so patient, so giving, so generous, I don't think वो इतना ईजिली मिलता है अगर किस्मत अच्छी नहीं हो तो।
Hmm. Hmm.
So I think I think I am very lucky, touch wood, थू थू थू।
So true. Touch wood, more and more work <laughs> on your way.
<laughs>
लेकिन भाई कौन सी एक्ट्रेस के साथ आपको काम करना है? ये मेरा वो वाला क्वेश्चन था, हम थोड़ा डाइग्रेस हो गए।
जी
अगर Aayush Sharma की कोई ड्रीम लिस्ट है?
uh, सर मैं तो सबके साथ काम करना चाहता हूँ। आई थिंक uh, I believe Sanya Malhotra is extremely talented, extremely talented.
hmm Hmm
उनका मैंने आज तक एक बैड शॉट नहीं देखा है।
Hmm.
हम्म
हर टेक में वो इमोट कर जाती हैं। I am big fan of Sanya.
Hmm
She is superb. Dance ले लो, superb.
हम्म या
Every time Sanya dances, मैं मतलब I don't know her personally, but जब भी उनका मैं Instagram देखता हूँ, I believe कितना अच्छा खूबसूरत वे में डांस करती हैं वो।
हम्म या agreed.
मतलब I don't think so I can match up to her.
Yeah.
इतना क्या अच्छा खूबसूरत वे में डांस करती हैं। उन जब परफॉर्म करती हैं, उनकी इनोसेंस, उनकी एक्टिंग, the way वो हर किरदार में कुछ नया कर जाती हैं और एफर्टलेसली करती हैं। ऐसा नहीं लगता कि मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं एक हर फिल्म में कुछ अलग करना चाहती हूँ। वो एक बहुत छोटे दायरे में करती हैं और वो अलग इम्पैक्ट करता है।
हम्म
तो I am huge fan of Sanya. मतलब उनका काम, उनका कॉन्फिडेंस, जैसे वो हैं, जितना मैंने उनको देखा है स्क्रीन पे, एवरी टाइम वो इम्प्रेस कर जाती हैं।
हम्म हम्म
इवन अ सीन जिसमें उनको कुछ काम करने को, मतलब बोला कुछ नहीं करना है, बस खड़े रहना है, वो खड़े खड़े भी इमोट करके चले जाते हैं कि मैं, मेरा किरदार इस टाइम पे क्या सोच रहा है, you know.
वाह
तो I am a huge fan of Sanya. I think I would love one day to work with her. Not क्योंकि मुझे लगता है कि ये uh, ज़रूरी है, बट मुझे लगता है कि मुझे उनसे सीखने को बहुत कुछ मिलेगा।
हम्म हम्म लवली यार। आपका Instagram अकाउंट की आप बात करें तो दोनों में एक चीज़ है, before I move to that, trailer में एक सीन है शायद शुरू में, uh, आप छोटा जो कैरेक्टर उसको सब मार रहे हैं बच्चे
जी ji जी जी जी।
Hmm.
लोग, कभी आपकी रैगिंग हुई है बचपन?
ओ जी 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 बचपन में हम लोग, मैं जब शिमला में पढ़ रहा था, मैं बिशप कॉटन स्कूल में था, तो वहाँ तो कल्चर था ना कि हॉस्टल, हॉस्टल में सीनियर्स, सीनियर्स ने रैगिंग, रोज़ रैग होंगे, रोज़ मार खाएँगे, कभी किसी चीज़ के लिए, कभी किसी चीज़ के लिए टीज़ होंगे, ये होंगे।
हम्म
तो I think वो, वो मेरे को जब ये सीक्वेंस हम शूट भी कर रहे थे, जब मेरे को याद है कहानी मैंने सुनी थी, तो मुझे याद आया था, क्योंकि ये मेरे साथ जो इस फिल्म में एक सीक्वेंस में मेरे छोटे यंग Ruslaan के साथ हुआ है, वो मेरे साथ रियलिटी में एक क्या बोलते हैं, बाथरूम में हुआ था।
हम्म
जी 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 जी।
ओ बाप रे।
तो या
तो आपने कभी लोगों की रैगिंग की कि नहीं?
और यार मैं ऐसे नहीं बोलूँगा, नहीं, मस्ती मस्ती मस्त नहीं, नहीं मैंने किया है।
नहीं, ऐसे मस्ती में किया होगा तो किया होगा बचपन में।
I think you know I I would not deny it कि मैंने किया। अब उसमें शर्मिंदा हूँ। अब श,
हाँ सेम, मैं तो आपको बता रहा हूँ, मैं तो उस, अ, जब क्लास नाइन या टेंथ में था, जो फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ वाले जो बच्चे होते हैं ना, कैंटीन में आते थे, उनसे मैं पैसे भरवाता था
जी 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 जी
What?
<laughs> कि ले आओ, जाओ खाना ले आओ।
जी या या I think अभी you know कभी कभी क्या होता है कि अ, अब मैं शर्मिंदा इसलिए हूँ कि पहले था कि हाँ ठीक है ना यार, हमने हमारे साथ भी हुआ है तो हमने भी कर दिया, इसमें क्या है, मतलब यू नो ठीक है, सब करते हैं।
हाँ तभी भी सेम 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 एग्जैक्टली। हाँ हाँ
बट अब जाके मैं देखता हूँ कि it's not right. मतलब जो मैं अभी कभी कभी you know ऐसी बात सोचता हूँ कि मेरे यंग डेज में मैंने क्या किया था, तो लगता है कि क्या ज़रूरत थी, मतलब you know कभी कभी you know अब जाके वो मैच्योरिटी आई है कि यार रैग ना एक सिर्फ एक कमज़ोर इंसान दूसरे इंसान पे करता है,
या या हम्म
Hmm.
जिसमें एक्चुअली ताकत है उसको किसी की रैगिंग करने की ज़रूरत है ही नहीं, टू बी ऑनेस्ट।
ट्रू ट्रू।
वो अब जाके मेरे को रियलाइज होता है।
बट बताओ कौन सा वाला गिल्टी वाला अभी भी याद है? जैसे मेरे को ये याद है कि बच्चों से भरवाया बिल।
यार अरे मैं तो, हम तो वैसे ना हमारे कैंटीन में वो you know हमारे स्कूल में एक नया नया डी पी एस आर के पुरम में दिल्ली में एक मोमो काउंटर खुला था, ठीक है।
<laughs> हाँ हाँ
तो वो मतलब लाइन होती थी वहाँ पर मोमोज़ की। अब वहाँ पर हम क्या कहते हैं, हम लंबे हो गए थे, हम ट्वेल्थ ग्रेड में आ गए थे, हम लंबे थे, छोटे छोटे बच्चे जाते थे। अब क्राउड इतना था, था वो ना अपना मोमो का डब्बा ऐसे पैकेट ऊपर लेके थे, गिर ना जाए। अब हम लंबे बच्चे थे, हम ऐसे जा रहे हैं, हम ऊपर से <laughs> मोमो खा लिए बेचारे के। जब जब बच्चा ने प्लेट नीचे की तब तक सीनियर्स मोमो खा चुके।
ओह गॉड
और उस भी you know अब बुरा लगता है क्योंकि बेचारे की आंखों में आंसू होते थे कि यार कौन खा गया मेरे मोमो। अब वो बेचारा अगर देख भी लेगा तो कर क्या लेगा, you know six स्टैंडर्ड का बच्चा, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के हम, you know, तो बेचारे के साथ बहुत बुरी होती थी।
कुछ नहीं।
फिर अब जाके you know अभी लगता है काश मैं ऐसा नहीं किया होता, because उसकी आंखों में जेन्युइन आंसू होते थे यार, you know कि यार मैंने मोमो खा गया।
Oh.
फन है भाई, सुनने में तो फन है।
हाँ, बट ऐसा नहीं कि उस टाइम सुधरे थे हम लोग। रोज यही था कि पॉकेट मनी खुद की कम है, you know.
lovely lovely. Mumbai का बेस्ट मोमो बता दो before I ask the same thing to.
Mumbai में अच्छे मोमो नहीं मिलते, अच्छे मोमो नहीं मिलते, नहीं मिलते कहीं भी नहीं,
क्या बात कर रहे हैं यार, सच में नहीं, कहीं भी नहीं, क्लोज भी नहीं आया भाई,
कोई क्लोज नहीं आता है। और मैं फैक्ट बोलना चाहूँगा, यहाँ पर पहले जब मैं आया था मुंबई 2009 में, तो मोमो नाम का नामक कोई चीज़ थी नहीं।
था ही नहीं एक्चुअली, अभी बढ़ गया है।
तो जी अभी बड़े हैं, बट वो बात की वो बात नहीं आई। अब वो सी ऐसा नहीं है कि मोमो यार, मौसम भी कोई चीज़ होती है।
अच्छा।
देखो सर्दी जब होती है, हाँ, तब सर्दी में गरम गरम मोमो, उसमें वो
हाँ हाँ।
तीखी तीखी चटनी।
तीखी चटनी वो डालना और वो खाना, यार उस टाइम ना I am telling you, even जैसे मेरा ये हमारी फिल्म का गाना है पहला इश्क, ये पहला इश्क उस टाइम पे बहुत सस्ता था,
हम्म, हम्म। <laughs> एक खा लिया मोमो खुश।
समझो नहीं, दस रुपए की प्लेट हमारी, दस रुपए की प्लेट तुम्हारी, पांच मोमो हमारे, और मोहब्बत में दोस्ती यारी में उससे छह मोमो तुम्हें दिला दिए, लड़की खुश है लाइफ में।
हाँ, यार सही बात है। हम्म, और एंड में मोमो बच गया तो हाफ हाफ खा भी सकते हैं।
आज
Oh.
हाँ नहीं मतलब उस टाइम सस्ता सा मामला था यार, लाइफ में बहुत आसान था।
हाँ, ट्रू ट्रू।
आज मैं जब देखता हूँ you know जय हाँ जेन जी वाले कॉफ़ी पी रहे हैं, लड़की को इम्प्रेस करने के लिए कॉफ़ी पी रहे हैं, you know bag चाहिए, ये चाहिए, फ्लिपकार्ट से ये परफ्यूम ऑर्डर किया।
साढ़े तीन सौ कॉफी आता भाई स्टारबक्स।
अरे हमारे टाइम में सुनो भाई, हमारे टाइम में हमको परफ्यूम वर्फ्यूम के बारे में कुछ पता था नहीं।
Yeah.
हमको जाके को बोलता था ये परफ्यूम है, आ, कोई कंपनी का बता दो, गुची वुची का, हमको पता ही नहीं था असली नकली, हम तो नकली भी उठा के आते थे। हम you know कुछ खे थी नहीं, दस रुपये का कॉफ़ी, वैलेंटाइन गिफ्ट क्या होता था भाई, दो गुलाब दे दो, हो गया वैलेंटाइन, खत्म हो गई बात।
हम्म हम्म हम्म
You know लड़की भी खुश, आप भी खुश।
हम्म
आ, बाहर अभी डेट पे ले गए तो कहाँ फैंसी वैंसी रेस्टोरेंट, सिंपल ठेले वाले के साइड में मोमो खाया, आलू टिक्की खाया, आप जाके you know कभी चाट खा ली।
हम्म Yeah, yeah,
कितनी अच्छी बात है, कितनी अच्छी बात है, सस्ते में ही प्यार हो जाता था, you know प्यार जेन्युइन था।
yeah.
अभी तो जब तक बिल भरते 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 प्यार होता है तब तक आधा तो बैंकरप्ट हो जाता है इंसान।
हम्म, मेरा तो वाइफ का बर्थडे आता है, वैलेंटाइन आता है, मैं स्ट्रेस में आ जाता हूँ, गिफ्ट क्या दे, <laughs> इतना सारा स्ट्रेस है, ये दिन वो दिन, बट वो तो है भाई।
एक आइडिया दूं, चेक ही काट दो।
क्या चेक कार्ड
<laughs>
कोशिश नहीं करने का, सीधे चेक काटो, अंदर डालो, उसके चेक के एनवेलप में अच्छा खासा एक खत लिख दो, हाँ, कि भाई मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, हैप्पी बर्थडे, आप जो सब जो अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं उसमें लिख देना कि मैं कभी, मैं वो मर्द हुई नहीं जो आपको डिसाइड करे आपको क्या चाहिए, इसलिए मैं हैप्पी बर्थडे टू you.
अच्छा। हाँ। हाँ। हम्म। नहीं, मैंने उसको एक बार बहुत क्रिएटिव गिफ्ट दिया था, करण कूपन्स, कि मैंने उसको
वो क्या होता है?
Karan coupons.
दस कूपन बना के दे दिए थे कि if you don't want to meet me for a day, ये लो, अगर मेरे से बात नहीं करता, अगर हम दोनों की लड़ाई हो जाएगी, अगर if you want to have a last say, ये कूपन फाड़ देना, तुम्हारा लास्ट से।
hmm.
ऐसा एक क्रिएटिव गिफ्ट दिया था पैसे बचाने के लिए, जस्ट। <laughs> वो क्या था। आपकी बताइए, स्कूल रैगिंग की है किसने, कि आपने किसी की?
अरे सर ये टॉपर थी, कहाँ स्कूल लैक करेगी ये तो।
I was a good girl, school captain.
तो आपकी की होगी, आप
नहीं नहीं.
अच्छा इनके सर पहले ए, एक सेकंड, एक सेकंड
स्कॉलर नैना है
<laughs> Scholar Naina, I like that.
सर, इनके इनके बाबा और मम्मा कौन है पहले पूछ लो, फिर बात करते हैं।
वो तो, इसलिए आर्मी वाले, लेकिन इसलिए डर के पूछ रहा था।
नहीं मम्मी भी पूछ लो ना सर,
मम्मी का नहीं पता।
Mama is a DSP.
वाह,
कौन करेगा इनकी रैगिंग सर, आप बताइए।
कोई नहीं यार, ये आर्मी वालों में है क्या, मेरे को पता ही, इतनी सारी एक्ट्रेसेस आर्मी बैकग्राउंड से आ रही है, ये क्या खिला रहे हैं आर्मी वाले जो इतनी सुंदर सुंदर लड़कियां आ रही हैं?
<laughs> पता नहीं, आप बताइए, आपने ऑब्जर्व किया होगा।
आप बताइए, हमको क्या पता। <laughs> सारे आर्मी वाले में देखता हूँ, Priyanka I think is army, नहीं कौन है army?
Yes, Priyanka
Priyanka, Priyanka is army,
हाँ,
Chopra, Lara Dutta,
Parineeti
Lara Dutta is army, Sushmita is army, और सब मिस इंडिया भी बन रही।
Sushmita Sen. Yes.
क्या है, क्या क्या खिला रहे हैं आप लोगों को?
जी।
Please tell us the one secret.
I think खिलाने से ज़्यादा क्या करते हैं ना कि इतना फ्रीडम देते हैं, एंड फ्रीडम से ज़्यादा आपका कुछ भी सपना होगा ना, they will always support you.
हाँ।
किसी चीज़ के लिए मना नहीं करते।
हाँ।
Like my parents are so progressive and so, पता है आपको, जब मेरी ये मूवी मुझे मिली, and anybody who has actually auditioned uh, knows how difficult it is to crack a, you know, mainstream Bollywood film as a lead.
हाँ। हम्म।
जब मैंने मम्मी पापा को ये बात बताई that you know, um, ऐसा ऐसा हुआ है, दे वर लाइक हाँ ओके। I was like आप कुछ आगे बोलेंगे नहीं? <laughs> So then they were like हमें तो पता था, you know.
हम्म। So nice.
So that's what I am saying, the confidence, the faith that they show is just incredible. So I feel like that is something, uh, every um, army daughter, you know, uh, like what we call as daughters of the brave, like that's like a tagline.
hmm. या
Uh, that is what every daughter of the brave receives. So I think that is what makes every army officer's daughter stand out in a crowd.
सही बात है। अगले साल मैं भगवान से प्रार्थना ही करने वाला हूँ, या तो आर्मी डॉटर बनाओ या तो आर्मी वाला मेरे को बनाओ, और मैं आर्मी की डॉटर पैदा करके उसको एकदम रॉक स्टार बनाऊंगा।
<laughs>
वो तो है। जाते जाते last two things I am gonna do.
Ji
ji.
आपके Instagram अकाउंट में it's mentioned part time photographer, ये कहाँ, कौन सा पार्ट टाइम photography कर रहे हैं, किसका कर रहे हैं, who is the model?
जी Sir, मेरे लिए आ, मैं एक अपना को हॉबीज़ फोटोग्राफर मानता हूँ, और उस हॉबीज़ फोटोग्राफर में मैं दो तीन कैमरा खरीद के बैठा हूँ।
हाँ, अच्छा,
मैं पहले स्ट्रीट photography करता था, स्ट्रीट photography के साथ साथ फिर मैं जब एक्टर बन गया तो थोड़ा मुंबई, पहले मैं मुंबई में बहुत घूमता था, लोगों की तस्वीरें खींचता था, बट वो बंद हुआ तो उसके बाद फिर मैंने अपने परिवार के सारे लोगों को पकड़ लिया।
ओके, हाँ जी, अच्छा।
मेरे बच्चे, मेरे घर में एक, एक कल्चर है ऑफ संडे photography डे।
<laughs> ओह!
तो संडे मैं सबको लाइन में खड़ा करता हूँ, सब लोगों की फ़ोटोज़ लेता हूँ।
अच्छा।
ऐसे ही, मतलब मेरे को चाहिए और मेरे को मेरे को वो पसंद है। फिर जब मैं ट्रैवल करता हूँ मुझे बहुत पसंद है लोगों के साथ, मतलब you know just ऐसी लोकेशन में जाना जहाँ पे मैं लोगों की तस्वीरें लूँ, photography करूँ, सेट पे खींचता रहता हूँ लोगों की फ़ोटोज़।
वाह! नाइस। हम्म।
मुझे आ, मुझे आ, मतलब क्रिएशन में बहुत पसंद आता है you know.
हम्म।
तो आ, आजकल मेरी जब मैं घर पे होता हूँ तो मेरी फैमिली सबसे ज़्यादा है, हमेशा हमेशा मेरा कैमरा चलता है।
हम्म।
जब मुझे कोई चीज़ बहुत इंटरेस्टिंग लगती है तो मैं उसकी तस्वीर खींचता हूँ। बट ज़्यादातर आजकल स्ट्रीट photography कंट्री से बाहर होती है, तो मुझे बहुत मज़ा आता है अकेले ही निकल जाना सुबह सुबह, you know walk करते रहो, कुछ मैप वैप कुछ नहीं चाहिए, बस देखते रहो कौन सी लाइट कहाँ जा रही है, कौन सा सब्जेक्ट क्या है।
हम्म। अच्छा। अच्छा।
लोगों की तस्वीर लेना मुझे बहुत पसंद है कि you know कि कभी कोई कोई फ़ोन पे बात कर रहा है, लाइट का देखना क्या है।
हम्म।
तो कभी कभी मैं चार पाँच घंटे एक ही स्पॉट में बैठा रहता हूँ कि जब तक मेरे को एक अच्छा तस एक फ्रेम नहीं मिलेगा तब तक मैं छोड़ता नहीं उस चीज़ को।
क्या बात कर रहे हैं? वाह!
तो you know शौक़ है मेरे को। मैं ज़्यादा Instagram पे नहीं डालता क्योंकि मैंने एक बार डालना स्टार्ट किया था, पहले मैं बड़ा खुश था शेयर करने में, तो फिर मीडिया ने बोला ये फोटोग्राफर है।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा अरे मैं फोटोग्राफर नहीं हूँ, मैं तो मतलब एक्टर हूँ, <laughs> शौक से ऐसा है।
हाँ।
बट उसके बाद जब एक्टर बन गया तो लोगों ने फिर जब डालने लगा तो यार लोगों ने कहा यार अब ये फूल पौधों की फ़ोटो बना हटाओ यार, कौन है लोग, आप अपनी फ़ोटो लगाओ।
हाँ, हाँ।
तो मैंने कहा यार ये फिर गलत हो गया। फिर मैंने एक you know सारी फ़ोटोज़ खुद के लिए बैंक। आज मेरा इस साल मेरा प्लान है कि मैं by the end of the year मैं you know मैं दस साल हो गए मुझे photography करते हुए, तो इस साल मैं by the end of the day end of the year मैं एक कॉफ़ी टेबल बुक बनाना चाहता हूँ जो मैं सिर्फ फ्री में सबको दे दूँगा, जस्ट एज मेमोरीज।
वाह! अच्छा। क्या बात है। उसके पहले सर हमको हुडी फ्री में चाहिए।
<laughs>
नहीं नहीं आपने आइडिया था दस टिकट, हाँ दस टिकट और हुडी फ्री।
<laughs> हाँ, हम लोग तो बुक कर ही लेंगे। हाँ, दस टिकट हुडी फ्री।
या
आपके Instagram में this written horse whispering, हाँ, ये क्या होता है?
Amateur horse whisperer.
आप घोड़ों से बात करती हैं?
Uh, so I'm a national level horse rider.
ये तो जानते हैं हम।
हाँ, तो then क्या हुआ कि राइडिंग करते करते I started discovering this about myself that जो सबसे शैतान घोड़े होते हैं ना, वो मैं अच्छे से काबू कर लेती हूँ।
हाँ। वो जो salman khan का स्किल था, प्यार किया तो डरना क्या मैं।
सो then I वो
वाह। <laughs> सच्चा करते हो घोड़े को?
I don't remember, I am
हाँ
या
sorry.
इनको समझ नहीं आया। हाँ
Um, so yeah, that's something I discovered about myself. So then riding से फिर मैं ट्रेनिंग करने लग गई घोड़ों की, and I started realizing this about myself.
हाँ। अच्छा।
So I would I would combine different techniques of my own, and so then that, that so basically amateur, like a horse whisperer is basically who trains like the most untrainable horses.
hmm. अच्छा।
So and I hope I'm able to pursue that dream of mine.
जितने लोग YouTube पे हमारा जो वीडियो जाने वाला है, आयुष का बर्थडे लिखेंगे, जैसे लिखेंगे, जितने लोग सही लिखेंगे, अ, उसमें से मेरे को ये एक दे देंगे फ्री में Jersey, sorry hoodie.
done done done
Hoodie.
ठीक है, डन है।
done.
चलिए, wonderful, thank you so much, thank you and all the
Thank you brother, thank you so much my friend, thank you,
Thank you.
best.
Thank you so much.
thank you
और, अ, ये मैं हमेशा सबसे बोलता हूँ कि जो सपने लेके आपने इस मूवी को स्टार्ट किया था और रिलीज
Lovely chatting with you.
ji,
होने वाली, वो सारे सपने आपके पूरे हो जाए। Touchwood, Ganpati
thank you sir, thank you,
Inshallah.
Bappa Morya.
Ameen.
thank you,
Thank you.
Thank you. Thank you.
thank you.
Radio City.
Radio City.
Radio City रग रग में दौड़े सिटी।